Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के वीडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टडी करेंगे LEVOFLOXACIN MEDICINE के बारे में और सीखेंगे उसके बेसिक यूज़ के बारे में। साथ ही करेंगे डिटेल फार्माकोलॉजिकल स्टडी और जानेंगे ये मेडिकेशंस के SIDE EFFECTS वगैरह क्या होते हैं, कौन से डोज के अंदर ये यूज़ किया जाता है, उसके वार्निंग्स क्या रहते हैं और कौन से अलग अलग कंडीशंस के अंदर उसको यूज़ नहीं करनी चाहिए, तो वो सभी के बारे में हम जानते हैं ये वीडियो लेक्चर के अंदर डिटेल में। The expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for be in 2.8 lakh family of PharmaRocks. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ। एक्सेस करिए study material, test series and video lecture PharmaRocks के ऐप ऊपर। तो Android user Android app download करें, आईफोन यूजर ऐप स्टोर से, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो सबसे पहले जो बेसिक कॉन्सेप्ट है वो समझते हैं LEVOFLOXACIN MEDICINE के बारे में। तो LEVOFLOXACIN जो है वो एंटीबायोटिक मेडिकेशन है और ये बहुत सारे अलग अलग bacterial infections को ट्रीट करने के लिए यूज़ किया जाता है। तो सबसे पहले आपके माइंड के अंदर ये चीज़ क्लियर होनी चाहिए कि जो LEVOFLOXACIN है वो एंटीबायोटिक मेडिकेशन है। इवन आप उसका पैकिंग देखोगे तो भी आपको पता चलेगा कि यहाँ पे जो रेड लाइन जो है वो है, मतलब कि प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड मेडिकेशन है और ये एक टाइप का एंटीबायोटिक है कि जो प्रॉपर हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स के डायरेक्शंस के अकॉर्डिंग टू और उनके सुपरविजन में ही आपको यूज़ करनी चाहिए। साथ ही साथ जाने तो ये जो पॉपुलर मेडिकेशन है फार्माकोलॉजी के अंदर जो fluoroquinolones क्लास के जो एंटीबायोटिक्स कहे जाते हैं, ये क्लास का ये काफ़ी फेमस मेडिकेशन है और ये सेकंड जनरेशन fluoroquinolones कहा जाता है कि जिसकी एक्टिविटी जो है वो ब्रॉड स्पेक्ट्रम कही जाती है। काफ़ी ब्रॉड रेंज के बैक्टीरियाज को किल करने के लिए और साथों साथ उनकी ग्रोथ को कम करने के लिए ये मेडिकेशंस यूज़ किया जाता है। और प्राइमरी जो हम देखें तो ये जो है वो यूरिनरी ट्रैक के इन्फेक्शन और साथ ही जो जेनिटल ट्रैक्ट इन्फेक्शंस के लिए जो है वो यूज़ किया जाता है। तो अब समझते हैं उसके अलग अलग डोजेस फॉर्म्स के बारे में। तो LEVOFLOXACIN के 500 मिलीग्राम के टैबलेट्स अवेलेबल होते हैं कि यहाँ पे उसका एक फेमस एक प्रोडक्ट आप देख सकते हैं LEVOFLOX-500 करके, कि जिसके अंदर आप मेडिकेशंस देखो तो 500 मिलीग्राम का ये जो टैबलेट है वो आप देख सकते हैं कि जिसकी स्ट्रेंथ है 500 मिलीग्राम। साथ ही साथ ये जो टैबलेट के अलावा उसका इन्फ्यूजन्स भी अवेलेबल है कि जो इंट्रावेनसली जो है वो पेशेंट को दिया जाता है कि यहाँ पे आप देखो कि 500 मिलीग्राम पर 100 एम एल के बॉटल के अंदर रहता है कि ये जो 100 एम एल ये जो कंटेंट है ये बॉटल के अंदर, तो उसके अंदर जो मेडिकेशंस रहेगी वो है 500 मिलीग्राम। और यहाँ पे डायरेक्शंस भी लिखा है कि सिंगल डोज कंटेनर रहेगा और इंट्रावेनसली ये जो है वो बाय ड्रिप पेशेंट को जो है वो लगाया जाता है। फिर देखिए तीसरा एक उसका पॉपुलर डोजेस फॉर्म वो है उसके सस्पेंशन कि लिवोफ्लॉक्सासिन साथ ऑर्निडाजोल के साथ में उसके सस्पेंशंस भी मार्केट के अंदर अवेलेबल है। तो ये हो गया उसके अलग अलग डोजेस फॉर्म कि सॉलिड डोजेस फॉर्म जो हो गया उसका टैबलेट, और लिक्विड डोजेस फॉर्म में जो स्टराइल डोजेस फॉर्म है उसमें ये उसके इन्फ्यूजन्स और सस्पेंशंस वगैरह। अब जानते हैं उसके बेसिक यूजेस के बारे में कि कौन से अलग अलग मेडिकल कंडीशंस को ट्रीट करने के लिए लीवोफ्लॉक्सासिन जो है वो यूज़ किया जाता है। तो सबसे पहले जो लंग्स के अंदर जो bacterial infections होता है, कि यहाँ पे आप देखो लिखा है कि bacterial infections of the lungs, कि जब आपके लंग्स के अंदर, आपके फेफड़ों के अंदर जो bacterial infections होता है, कि जैसे कि आप यहाँ पे देखो ये डायग्राम के अंदर कि न्यूमोनिया की जो कंडीशंस डेवलप हुई है, लंग्स के अंदर आपको जो bacterial infections फैला हुआ देखने को मिल रहा है, तो ऐसे कंडीशंस को ट्रीट करने के लिए LEVOFLOXACIN यूज़ की जाती है। साथों साथ जो लॉन्ग टर्म ब्रीथिंग प्रॉब्लम्स होते हैं कि काफ़ी लंबे समय तक आपको ब्रीथिंग प्रॉब्लम रहते हैं और उसका प्राइमरी रीजंस बनता है ये लंग्स के अंदर हुआ इन्फेक्शंस, तो उसको भी ट्रीट करेगा ये। और साथ ही साथ जो न्यूमोनिया जो हम कहते हैं उसको भी ट्रीट करेगा कि जो एक रेस्पिरेटरी ट्रैक रिलेटेड डिसीज़ है। फिर साइनसिस के अंदर भी ये यूज़फुल रहता है। यूरिनरी ट्रैक का जो इन्फेक्शंस होता है उसमें भी जो किडनीज के अंदर आपको समझे कि इन्फेक्शंस है, ब्लेडर के अंदर इन्फेक्शन है, तो उसको ट्रीट करने के लिए भी लिवोफ्लॉक्सासिन यूज़ की जाती है। तो आप यहाँ पे यूरिनरी ट्रैक पूरा देखो तो यूरेथ्रा का जो पोर्शन, फिर यहाँ पे ब्लेडर आप देख सकते हैं, फिर ब्लेडर से किडनी को कनेक्ट करने वाला ये जो यूरेटर है, फिर यहाँ पे आपकी आ गई किडनीज वगैरह। तो जब यहाँ पे किसी भी जगह पे जब इन्फेक्शंस होता है बैक्टीरियाज के कारण, तो वहाँ पे प्राइमरी हमें इन्फ्लेमेशन देखने को मिलती है, सूजन देखने को मिलती है, तो उसको ट्रीट करने के लिए ये लिवोफ्लॉक्सासिन यूज़ किए जाते हैं। फिर उसी तरह से प्रोस्टेट ग्लैंड का जब आपको इन्फेक्शंस होता है, वहाँ पे सूजन होती है, इन्फ्लेमेशन हो जाता है, तो वहाँ भी लिवोफ्लॉक्सासिन यूजफुल साबित होती है। और जो स्किन के जो अलग अलग इन्फेक्शंस होते हैं और स्किन के नीचे फैले हुए अलग अलग bacterial infections, मसल्स के आप आसपास फैले हुए bacterial infections, जिसको भी लिवोफ्लॉक्सासिन ट्रीट करेगा।
नेक्स्ट देखें तो bacterial infections इन जेनिटल्स की जो आपके रिप्रोडक्टिव ऑर्गन से उनके रिलेटेड जो भी bacterial infections होता है वो भी ये ट्रीट करता है। फिर दूसरी हम बात करें तो जो डाइजेस्टिव सिस्टम के अंदर जो गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक है तो उसके अंदर जो स्टमक के अंदर जो bacterial infections होता है और स्टमक के अंदर bacterial infections होने के कारण आगे जाके वो इंटेस्टाइन में भी फैल सकता है या फिर इंटेस्टाइन से स्टमक की ओर या फिर स्टमक से इंटेस्टाइन की ओर भी बैक्टीरियल इन्फेक्शन फैल सकता है। और उसके कारण कई बार आपको डायरिया जैसे कॉम्प्लिकेशंस होते हैं, पेट में मरोड़ जैसा हो जाता है, डिसेंट्री जैसा हो जाता है और स्टमक पेन वगैरह के भी कॉम्प्लिकेशंस होते हैं सिम्टम्स के बेसिस पे। तो ऐसे कंडीशंस को भी ट्रीट करने के लिए लिवोफ्लॉक्सासिन काफ़ी यूज़फुल साबित होता है। फिर आपको जो लूज मोशंस में से ये रिलीफ देता है और जो डायरिया की जो अलग अलग बैक्टीरिया या फिर आपके पैरासाइटिक वॉर्म इन्फेक्शंस के कारण हुए हैं उसको भी ये ट्रीट करके देखा। तो ये हो गए उसके अलग अलग बेसिक यूज़ LEVOFLOXACIN MEDICINE के, कि चाहे वो इंट्रावेनसली यूज़ होता है बाय इन्फ्यूज़न या फिर एज अ सस्पेंशन यूज़ होता है या फिर टैबलेट के तौर पे, तीनों उसके डोजेस फॉर्म ये अलग अलग मेडिकल कंडीशंस को ट्रीट करने के लिए यूज़ होते हैं। अब सिंपल जानना जरूरी है कि उसका डोज क्या रहता है, DAILY DOSE सिंपली क्या रहेगा। तो लिवोफ्लॉक्सासिन का हम जो डोज देखें तो 500 milligram per day is enough to treat different medical conditions की जो हमने प्रीवियस स्लाइड में डिस्कस की कि जितने भी जो अलग अलग इन्फेक्शंस देखे सभी को ट्रीट करने के लिए दिन में एक ही टैबलेट जो है वो इनफ रहेगा। कि समझो कि आप ये टैबलेट आपको प्रिस्क्राइब की गई है लिवोफ़्लॉक्स, तो ये डे वन को लेते हैं, ये day two, day three, day four, day five, इस तरह से डेली जो है वो आपको सिर्फ एक ही टैबलेट खानी है। तो ये खास आप ध्यान रखें, एक से ज़्यादा टैबलेट लेने की ज़रूरत नहीं है बिकॉज ये 500 मिलीग्राम का टैबलेट है और one tablet per day it is enough to treat your infection. कि आपके इन्फेक्शंस को ट्रीट करने के लिए दिन में एक ही टैबलेट इनफ रहती है। इवन समझो कि किसी को इन्फ्यूज़न लगाया जाता है तो भी दिन में एक ही बार इनफ रहेगा, बिकॉज ये समझो कि एक बार इंट्रावेनसली जाएगा पेशेंट के अंदर तो वो 500 मिलीग्राम मेडिकेशंस जो है वो उसकी बॉडी के अंदर रिलीज करता है कि जो इक्विवेलेंट रहेगा ये टैबलेट की तरह। तो जो यूजुअल डोज है कि चाहे आप उसको पेरेंटली यूज़ करते हैं या फिर एज अ टैबलेट, तो ये खास ध्यान रखिए कि 500 मिलीग्राम पर डे के दिन में एक ही बार लेना है और 500 मिलीग्राम जितना ही यूज़ करना है पर डे।
फिर बात करें कि वो किस तरह से काम करता है लिवोफ्लॉक्सासिन, तो लिवोफ्लॉक्सासिन की जो मैकेनिज्म हम सिंपली समझे तो बैक्टीरियल जो डीएनए गायरेज होता है उसको इनहिबिट करता है। अब यहाँ पे हम समझे तो डीएनए गायरेज जो है वो एक एंजाइम है और ये एंजाइम को टोपोआइसोमरेज टू भी कहा जाता है। अब ये एंजाइम की जो एक्टिविटी जब कंप्लीटली इनहिबिट हो जाती है तो आगे जाके जो बैक्टीरियाज के अंदर डीएनए की रेप्लिकेशन की जो प्रोसेस है वो हो जाती है, बंद हो जाती है। अब डीएनए का रेप्लिकेशन होना मतलब कि जो डीएनए की कॉपीज बनती है कि ये एक डीएनए है, ऐसा ही दूसरा डीएनए बनेगा, उसमें से एक और डीएनए, तो इस तरह से डीएनए का क्या होता है, रेप्लिकेशन होता है, उसकी कॉपीज तैयार होती है। और ये कॉपीज तैयार करने के लिए बैक्टीरिया को ज़रूरत पड़ती है टोपोआइसोमरेज टू एंजाइम की। अब समझो कि आप मेडिकेशन से ये एंजाइम की एक्टिविटी स्टॉप कर दोगे तो आगे जाके क्या होगा कि वो बैक्टीरिया के अंदर ये डीएनए का कॉपी तैयार नहीं होगी। कॉपी तैयार नहीं होगी तो आगे जो उसके ग्रोथ के लिए जो प्रोसेसेस ज़रूरत है कि जैसे कि ट्रांसक्रिप्शन, रिपेयर, रिकॉम्बिनेशन वगैरह की जो प्रोसेस है वो सब बंद हो जाएगी, जिसके कारण आगे वो बैक्टीरिया अपना सर्वाइव नहीं करेगा पाएगा और उसकी डेथ हो जाएगी। कि यहाँ पे आप देखो कि टोपोआइसोमरेज इनहिबिटर्स जो है वो क्या करते हैं, और जो स्ट्रैंड्स होती है डीएनए की वो कट कर देते हैं या फिर उसकी रेप्लिकेशन की प्रोसेस अटका देते हैं। और एंजाइम जब डिसेबल हो जाता है, यहाँ पे आप देखो तो आगे जाके जो सेल है बैक्टीरियल सेल, उसकी डेथ हो जाती है। और जितने भी ये बैक्टीरिया आपके बॉडी के अंदर ग्रो किए थे ये सभी की डेथ हो जाने के कारण ये मेडिकेशंस लेने के बाद आपका जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन है वो ट्रीट हो जाता है। और वो बैक्टीरिया ने आपके जो बॉडी पार्ट में इन्फेक्शंस किया होता होगा वो भी जो है वो ठीक हो जाता है। कि लाइक यूरिनरी ट्रैक में इन्फेक्शंस किया था तो वो इन्फेक्शन ठीक हो जाएगा, और स्टमक के अंदर हुआ था, इंटेस्टाइन में होता था, वो सभी इन्फेक्शंस जो है वो ट्रीट हो जाते हैं। अब जानना जरूरी है उसके SIDE EFFECTS भी। तो नोजिया हो सकता है और जब भी नोजिया जैसी कंडीशंस होती है तो सामने आपको वॉमिटिंग हो ही जाती है कई बार। कुछ लोगों को एक्सेसिव डोज लेने के कारण डायरिया इफ हायर डोज, कि अगर आप हाई डोज में उसको USE कर लेते कि जैसे मैंने आपको बताया कि 500 मिलीग्राम इनफ है, पर आप गलती से दो टैबलेट ले लेते हैं दिन में या फिर तीन टैबलेट खा लेते हैं तो उससे आपको साइड इफ़ेक्ट ज़रूर होगी और उससे आपको डायरिया हो सकते हैं। फिर स्टमक के अंदर भी पेन हो सकता है, कॉन्स्टिपेशन हो जाएगा, हार्ट बर्न जैसी कंडीशन फॉर्म हो सकती है, वजाइनल ईचिंग या फिर डिस्चार्ज जैसे SIDE EFFECTS हो सकते हैं लिवोफ्लॉक्सासिन के कारण।
अब समझते हैं उसके कुछ वार्निंग्स के बारे में कि stop taking levofloxacin if you facing following problem. कि अगर आप नीचे जो मैं आपके साथ डिस्कस डिस्कस करूंगा उसमें से कोई भी प्रॉब्लम होता है तो लिवोफ्लॉक्सासिन को यूज़ करना बंद कर दें। पहला प्रॉब्लम है सीवियर एलर्जिक रिएक्शंस की। अगर आपको लिवोफ्लॉक्सासिन लेने के बाद ऐसे कोई भी सीवियर एलर्जिक रिएक्शंस आपकी बॉडी के अंदर देखने को मिलते हैं तो मेडिकेशंस को लेना बंद कर दे, स्टॉप टेकिंग लिवोफ्लॉक्सासिन। तो ये खास ध्यान रखिए आप कि लिवोफ्लॉक्सासिन लेने के बाद ये प्रॉब्लम होता है तो तुरंत लेना बंद कर दे। दूसरा, पीलिंग और ब्लिस्टरिंग ऑफ द स्किन, कि आपकी स्किन ऊपर आपको ब्लिस्टरिंग जैसा देखने को मिलता है, पीलिंग जैसा देखने को मिलता है, कि जैसे ऑरेंज के ऊपर की जैसे परत होती है ऐसे स्किन आपको देखने को मिलती है, पीलिंग जैसे स्किन की जैसे ऑरेंज पील हो जाती है, ब्लिस्टरिंग जैसा देखने को मिलता है, तो ये मेडिकेशंस को तुरंत लेना बंद कर दें। तीसरा कि कोई हाइपर सेंसिटिविटी रिएक्शंस देखने को मिलती है, जैसे कि आपकी बॉडी के अंदर आपको स्वेलिंग देखने को मिलती है, और स्वेलिंग कहाँ पे देखने को मिले तो आपकी आईज के अंदर, आपके फेस ऊपर स्वेलिंग मतलब कि सूजन आ जाती है, माउथ के अंदर सूजन देखने को मिलती है, लिप्स के पोर्शन में, टंग में सूजन देखने को मिलती है, throat region, hand, feet, ankle और लोअर लेग्स। तो यहाँ पे किसी भी जगह पे आपको सडनली ऐसा देखने को मिलता है कि काफ़ी सूजन हो रही है, तो ये एक निशानी बनती है हाइपर सेंसिटिविटी की, मतलब कि आपको एलर्जी है लिवोफ्लॉक्सासिन या फिर किसी भी fluoroquinolones मेडिकेशन की, तो तुरंत उसको जो है वो लेना बंद कर दे। फिर आपको ऐसा फील होता है कि फेंटिंग जैसा हो जाता है कि अचानक से बेहोश होकर आप गिर जाते हैं, या फिर लॉस ऑफ कॉन्शियसनेस जैसा हो जाता है, बेहोश हो जाना जिसको हम कहते हैं, या फिर चक्कर आके गिर पड़ना। तो ऐसे कंडीशन में भी यूज़ ना करें। या फिर सडन पेन इन चेस्ट, कि ये मेडिकेशन लेने के बाद आपको चेस्ट पेन जैसा फील हो रहा है, स्टमक के अंदर काफ़ी पेन हो रहा है, या फिर बैक पेन जैसा आप फील कर रहे हैं, तो तुरंत इसको लेना बंद कर दे और कांटेक्ट करें आपके फार्मासिस्ट या फिर डॉक्टर को कि अगर हमने जो ये पांच प्रॉब्लम्स डिस्कस किए ये समझो कि होता है लिवोफ्लॉक्सासिन लेने के बाद, तो तुरंत लेना बंद कर दे और आपके फार्मासिस्ट या फिर डॉक्टर को कांटेक्ट करें कि जिससे वो दूसरा सेफ मेडिकेशन आपको जो है वो सजेस्ट करेंगे। अब जान लेते हैं उसके कॉन्ट्राइंडिकेशंस कि कौन सी कंडीशंस में यूज़ नहीं करनी। तो प्रेगनेंसी के दौरान उसको यूज़ नहीं करना है और ब्रेस्ट फीडिंग के पीरियड के दौरान भी लिवोफ्लॉक्सासिन को यूज़ ना करें। फिर डायरिया हुआ है और डायरिया होने का रीज़न समझो कि क्लोस्ट्रीडियम डिफिसिल बैक्टीरिया है, तो भी आप लिवोफ्लॉक्सासिन यूज़ ना करें। डायबिटीज़ है और आपका ब्लड शुगर लेवल काफ़ी लो रहता है, तो लिवोफ्लॉक्सासिन को यूज़ नहीं करनी है।
ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट डिहाइड्रोजिनेस की डेफिशिएंसी है जिसको जी सिक्स पी डी हम कहते हैं, तो ये प्रॉब्लम वाले भी पेशेंट इसको यूज़ ना करें। आपके बॉडी के अंदर मैग्नीशियम कम है और साथों साथ पोटेशियम भी कम है तो भी उसको यूज़ नहीं करनी है। सीजर के थ्रेशोल्ड्स आते हैं बॉडी के अंदर, मायस्थेनिया ग्रेविस जैसी कंडीशन है तो भी लिवोफ्लॉक्सासिन यूज़ ना करें। फिर ऐसे प्रॉब्लम है कि आपके बॉडी के अंदर लंग ट्रांसप्लांट किया हुआ है या फिर हार्ट ट्रांसप्लांटेशन है, टॉर्सेड डी पॉइंट जैसे प्रॉब्लम है, स्यूडो और ट्यूमर सेरेब्री जैसा प्रॉब्लम है, स्केलेटल मसल डिसऑर्डर जिसको हम कहते हैं कि एबनॉर्मल हार्ट रिदम जैसा हो जाता है, तो ऐसे कंडीशंस वाले पेशेंट उसको यूज़ ना करें। और patient with lower platelet count, कि आपके प्लेटलेट काउंट काफ़ी लो है या फिर इस तरह से टॉर्सेड दी पॉइंट, किस तरह से आपका ईकेजी जो है वो एबनॉर्मल आता है, तो हार्ट की रिदम जिसको हम कहेंगे काफ़ी इरेगुलर हार्ट की रिदम से लंग ट्रांसप्लांटेशन किया है, हार्ट है, तो ऐसे पेशेंट उसको गलती से भी यूज़ ना करें, काफ़ी कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं। और प्रेगनेंसी की हम बात करें तो एफडीए के जो अकॉर्डिंग टू ये कैटेगरी सी के अंदर आता है, तो प्रेगनेंसी कैटेगरी सी वाली जो मेडिकेशंस होती है उनको अवॉइड ही करनी चाहिए। So not to save during the pregnancy के प्रेगनेंसी के दौरान आपको जो है वो यूज़ नहीं करनी है लिवोफ्लॉक्सासिन को। फिर और कम्प्लीटली उसको अवॉइड करें and it can affect on the growth of developing baby during pregnancy की जो बेबी जो है वो डेवलप हो रहा है तो उसके डेवलपिंग फेजेस के ऊपर असर कर सकती है लिवोफ्लॉक्सासिन। सो आप जो है वो उसको यूज़ ना करें, कम्प्लीटली अवॉइड करें प्रेगनेंसी के दौरान एंड सेफ नहीं है उसको यूज़ करना because pregnancy category C drug है कि जो एफडीए द्वारा जो है वो दिया जाता है। तो ये था हमारा detail video lecture on levofloxacin. Thank you for watching. ज़रूर से लाइक करें, वैल्यूएबल कमेंट्स करें और इसको शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब करें। अब बात करें दूसरी तो PHARMAROCKS की जो चैनल पे आप जो लेक्चर्स वगैरह अटेंड करते हैं उसके पीपीटी एंड पीडीएफ्स वगैरह PHARMAROCKS के ऐप ऊपर मिल जाएगी अफोर्डेबल प्राइस के अंदर, कि वहाँ पे आप उसके पीडीएफ एक्सेस कर पाओगे। आप जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर चेक कर सकते हैं PHARMAROCKS मोबाइल ऐप की, जहाँ पे आप उसका study material, test series and video lecture access कर सकते हैं। तो Android user Android app download करें, आईफोन यूजर ऐप स्टोर से, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। Good luck and all the best.